Hello friends, welcome back to my channel. इस जैकेट के लिए मुझे बहुत सारे कमेंट आए थे कि एक बार इसे फिर से हमें बना के दिखाइए, समझ में नहीं आया। और कई लोग ये पूछते हैं कि डबल एक्सल में कितने फंदे लगेंगे। तो ये स्वेटर अक्सर जो मेरे स्वेटर होते हैं वो एक्सेल में होते हैं। तो आप अगर डबल एक्सेल बना रहे हैं तो बैक साइड से आप 10 फंदे बढ़ा दीजिए। जिस तरह से मैंने बताया था आपको इसमें कितने फंदे हैं, तो उसमें 10 फंदे बैक साइड में आप ऐड कर लीजिए, बढ़ा लीजिए। और फ्रंट में आप एक साइड में 5 फंदे बढ़ा लीजिए, एक साइड में 5 फंदे, तो आपके 20 फंदे बढ़ जाएँगे और इससे आपका डबल एक्सल हो जाएगा। और जिसको मीडियम में बनाना है तो पीछे से 10 फंदे, जो पीछे का पार्ट है हमारा, उसमें 10 फंदे कम कर दीजिए और आगे में 5-5 कम कर दीजिए, तो आपको वो मीडियम में भी और मीडियम में लगभग सभी को आ जाएगा। तो ये इस तरह का इसका मैंने मेजरमेंट आपको बता दिया है। तो इसके बाद मैं बताती हूँ आपको आगे का पार्ट मैंने किस तरह से बनाया हुआ है। तो ये मैं दोबारा से बना रही हूँ और इसमें मैंने बॉर्डर बना दिया है, लगभग 2.5 इंच का बॉर्डर मैंने बना दिया है इसमें। और इसमें बॉर्डर नहीं है, बॉर्डर हल्का सा ही दिया हुआ है, लगभग 1 से 1.5 इंच का। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं पार्ट बना रही हूँ जिसमें बटन होल होते हैं वो वाला। तो इसमें फंदे बता देती हूँ मैं, ये डबल एक्सल वालों के लिए है। इसमें है आपके 70 फंदे, सत्तर सत्तर फंदे मैंने इसमें ऐड किए हुए हैं और 9 फंदे मैंने बटन पट्टी में ले लिए हैं। उसके बाद हम शुरू करेंगे। शुरू में हम बनाएंगे 5 उल्टे, दो तीन चार और ये पाँच, पाँच उल्टे बनाएंगे। ये पैटर्न जो है बटन पट्टी के जो होल होते हैं उसी में आएगा, आप इसका थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पे हमने 5 उल्टे कर दिए हैं। अब हम करेंगे इसमें 3 सीधे। 3 सीधे करने के बाद धागा आगे करेंगे और 2 उल्टे बना लेंगे। 2 उल्टे बन गए, धागा पीछे करेंगे, 1 2 3, 3 सीधा बना लेंगे। फिर धागा आगे करेंगे, फिर यहाँ पे 4 उल्टे बना लेंगे।
चार हमने उल्टे बना लिए हैं। तो जो ये एक पैटर्न है हमारा, यहाँ से यहाँ तक का, वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम बनाएँगे ये वाला पैटर्न जो हमारा बटन पट्टी में है। तो बटन पट्टी वाला पैटर्न हमको बनाने के लिए चाहिए चार फंदे, जिसे हम अभी शुरू नहीं करेंगे। अभी हम इसके लिए भी चार उल्टे ही बना लेंगे। दो, तीन और ये चार। चार उल्टे हमने किसके लिए बना लिए? ये जो हमारा पैटर्न यहाँ पे आ रहा है, उसके लिए हमने चार उल्टे बना दिए। फिर हमारा ये नया पैटर्न शुरू हो जाएगा। तो फिर उसके बाद हम फिर से चार उल्टे कर लेंगे। ये देखिए, चार उल्टे हो गए हैं। और अगर हम टोटल करें तो चार इस तरफ़ के पैटर्न के लिए, चार इस तरफ़ के पैटर्न के लिए उल्टे आ गए। और ये बीच में जो चार उल्टे हैं, ये आएगा जो आपको लंबा सा दिख रहा है ये पैटर्न, इसके लिए ये चार बीच में आ गए। तो ये बार फंदे हमारे उल्टे आएँगे। इसके बाद हम वापस तीन सीधे कर लेंगे। तीन फंदे सीधे कर लिए हमने, दो फंदे हमारे उल्टे आएँगे। फिर तीन फंदे हमारे सीधे आएँगे और धागा आगे करके हम चार उल्टे कर लेंगे। एक, दो, तीन और ये चार। ये एक पैटर्न और बन गया हमारा। चार चार हम फिर इस पैटर्न के लिए वापस वही लेंगे उल्टा। एक, दो, तीन और ये चार। ये पैटर्न बनने के बाद फिर हमारा यहाँ पे उल्टा आएगा। फिर हम उल्टा बनाएँगे चार। एक, दो, तीन, चार। यहाँ पे मैं फिर आपको बता दूँ, अच्छे से समझा दूँ, आप कंफ्यूज मत होइएगा कि चार उल्टे हमारे इधर वाले पैटर्न के लिए हैं और ये चार उल्टे इधर वाले पैटर्न के लिए हैं। और बीच में जो चार फंदे बचे हुए हैं वो ये वाले हैं। तो आप कंफ्यूज मत होइए कि यहाँ पे इतने सारे उल्टे क्यों कर दिए। तो आपको जब दूसरा आप दूसरी रो देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्या करना है। तो यहाँ पे हम फिर तीन सीधे करेंगे, एक, दो, तीन, फिर दो उल्टे करेंगे, एक, दो, फिर तीन सीधे, एक, दो, तीन। तीन सीधे करने के बाद हम चार उल्टे करेंगे, एक, दो, तीन, चार। और ये दो यहाँ पे चार बज गए इस पैटर्न के लिए। यहाँ पे हम एक ही पैटर्न डालेंगे दो का, इसको भी अभी उल्टा ही कर लेंगे हम, और लास्ट में जो बचेगा उसको भी उल्टा कर लेंगे। और मैं लास्ट का फंदा सीधा बना लेती हूँ अगर यहाँ पे उल्टा आ रहा हो तो, क्योंकि यहाँ से एकदम सफाई आ जाती है। तो ये बन गया है हमारा एक रो। और पीछे की रो में हम क्या करेंगे, यहाँ पे चार उल्टे करेंगे। चार जो मैंने लास्ट में किए थे उनको उल्टे ही करेंगे। और जो जहाँ पे हमारे तीन सीधे थे, एक, दो, तीन तीन सीधे के बाद जो चार उल्टे आ रहे थे, वो उल्टी तरफ़ से सीधे हो जाएँगे। एक, दो, तीन, चार, ये चार सीधे हो जाएँगे। धागा पीछे करेंगे, जो तीन सीधे थे हमारे उनको उल्टे बना लेंगे ये, और फिर जो दो बीच में उल्टे थे उनको सीधे बना लेंगे। ये देखिए, फिर आगे हमारे तीन सीधे, उनको हम उल्टा बनाएँगे। तीन उल्टे बन गए, फिर हम चार सीधे बनाएँगे। चार सीधा बनाने के बाद यहाँ पे हमारे यहाँ फ्रंट साइड में बारह उल्टे थे। बारह उल्टे मैंने आपको बताया था कि चार इधर चार इधर करेंगे तो बीच में जो चार बचेंगे उनका हम ये वाला पैटर्न बनाएँगे। और जब हम ये वाला पैटर्न बनाएँगे तो ये उल्टी साइड उल्टा ही आएगा। तो हम क्या करेंगे, उल्टी साइड उल्टा ही बनाएँगे इनको चार। फिर बच गए हमारे चार, तो इनको हम सीधा बनाएँगे। अभी आपको समझ में आ जाएगा मैं किस तरह से आपको बता रही हूँ। फिर हम जो तीन सीधे थे उनको उल्टा कर लेंगे और जो बीच में दो सीधे थे उनको सीधा कर लेंगे। तीन उल्टे, चार सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। इस तरह से आएगा। और कहने का मतलब ये है मेरा, जो आगे की तरफ़ सीधे हैं वो पीछे उल्टे आएँगे और जो आगे की तरफ़ उल्टे हैं वो पीछे सीधे आएँगे, सिर्फ़ उन चारों को छोड़ करके जो मैंने इनके लिए बताया था। जो ये इस तरह का पैटर्न है उसके लिए चार, ये देखिए बीच में जो मैंने बारह उल्टे बनाए थे उनमें से बीच के चार को हम उल्टा ही करेंगे और अगल बगल के जो चार चार हैं उनको हम बैक साइड में सीधा करेंगे। एक, दो, तीन, चार, ये देखिए। फिर हमारा तीन फिर सीधा है आगे तो इनको उल्टा कर लेंगे। बीच में दो उल्टे थे उनको सीधा कर लेंगे और फिर तीन सीधे थे उनको उल्टा करेंगे और फिर पांच, जो हमने शुरू में पांच उल्टे बनाए थे वो पांच के पांच सीधे बन जाएँगे। आप जब वीडियो देखेंगे एक दो बार अच्छे से देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि मैं किस तरह से आपको समझाना चाह रही हूँ। और ये है बटन पट्टी, ये उल्टी साइड में उल्टे ही आएँगे।
लास्ट का फंदा मैं घुमा लेती हूँ। तो ये इस दो रो हमारी यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। अब हम तीसरी रो स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे बटन पट्टी शुरू में बनाएँगे हम। इस तरह से धागा ले लेंगे और एक धागा खिसकने वाला होता है, एक नहीं खिसकने वाला होता है। तो जो जो नहीं खिसकता है उससे हम दो फंदे उल्टे बनाएँगे और धागा पीछे से खींच लेंगे। ये देखिए बार बार हम वही करेंगे, धागा डबल करके आगे को ले लेंगे और जो सरक रहा है उसको उसको छोड़ के जो टाइट है, जो यहाँ पे फंसा हुआ है, उससे दो फंदे उल्टे बनाएँगे और धागा पीछे खींच लेंगे। इस तरह से हम बटन पट्टी बना लेंगे। नौ फंदों की मेरी बटन पट्टी है यहाँ पे। ये देखिए, बन गया है। अब जो शुरू के पाँच फंदे थे उल्टे, उनको हम चार ही बनाएँगे। एक, दो, तीन और ये चार। चार फंदे हमने उल्टे बना लिए हैं यहाँ पे। अब धागा पीछे करेंगे और इन दोनों फंदों को एक कर लेंगे और वो इस तरह से करेंगे। एक उल्टा फंदा है, एक सीधा है। तो एक सीधा और एक उल्टा फंदा लेके दो का एक कर दिया हमने और एक सीधा और रह गया और दूसरा सीधा और रह गया। यहाँ पे देंगे हम जाली। जाली देंगे हम घुमा करके। इस तरह से धागा आगे लेंगे सलाई में, फिर इसको वापस आगे लेंगे। तो यहाँ पे एक जाली बन जाएगी और धागा, वो फंदा बढ़ जाएगा। और यहाँ पे अब दो उल्टे करेंगे। वही मैं बता रही हूँ आपको, जो हम यहाँ उल्टे कर रहे हैं, बैक साइड में उसको सीधा करेंगे। ठीक है? अब यहाँ पे हमारी जाली आ जाएगी सिंपल सी। तो ये इस तरफ़ हम सिंपल जाली देंगे इस तरह से। ये जाली हमने दे दी एक सीधा, दो सीधा और एक सीधा जो जो हमने तीन सीधे बनाए थे उसमें से जो लास्ट सीधा है उसका फंदा इस तरह से सीधा कर लेंगे और एक सीधा और उल्टा बना, मिला करके एक कर देंगे। तो यहाँ पे दो का एक हो गया है क्योंकि यहाँ पे एक जाली से फंदा बढ़ गया है तो यहाँ पे घट गया है और यहाँ पे हमने पहले घटाया तो बाद में यहाँ पे बढ़ गया। तो ये हमारा पैटर्न शुरू हो चुका है और यहाँ पे हमारे चार उल्टे थे। शुरू में आपने देखा होगा चार उल्टे थे, अब यहाँ पे हमारे सिर्फ़ तीन उल्टे रह जाएँगे। तीन उल्टे इस तरफ़ रह जाएँगे, तीन उल्टे इस तरफ़। तो ये जो आप चाहें तो ये जो चार उल्टे किए थे मैंने, इनको शुरू से ही इस वाले जो हम मैंने बटन पट्टी का पैटर्न बना रखा है, उसी से शुरू कर सकते हैं। तो अब ये वाला एक्चुअली ये वाला पैटर्न मैं अब इसमें ऐड कर रही हूँ। जो बारह फंदे थे, उसमें जो बीच में चार फंदे थे, उसमें ऐड कर रही हूँ मैं इसको। तो धागा उसी तरह से आगे करेंगे, दो फंदे बनाएँगे, इस तरह से पीछे कर लेंगे। फिर दो ही बार इसको करेंगे, चार फंदों का ये बन गया। ये देखिए, जो ये पैटर्न बनाया है मैंने यहाँ पे केवल सा तो ये ये वाला आएगा, ये चार फंदों का होगा। और वापस अब यहाँ उल्टे चार फंदे थे जिनको हम तीन ही बनाएँगे क्योंकि एक कम हो जाएगा। तीन ही फंदे बनाएँगे। शुरू हमने, शुरू में हमने एक एक्स्ट्रा रख लिया है। एक्स्ट्रा इसलिए रखा कि ये बटन पट्टी की तरफ़ है, इसलिए इसको एक्स्ट्रा रख लिया। नहीं तो आते यहाँ पे चार ही हैं शुरू में। बीच में जो पैटर्न आता है उसके साथ चार ही आते हैं, लेकिन शुरू में मैंने यहाँ पे पाँच रख दिए थे। उसमें आप कंफ्यूज मत होइएगा, ये बटन पट्टी के बगल में है, इसलिए मैंने एक एक्स्ट्रा ले लिया था। अब धागा पीछे करेंगे, सीधा और उल्टा, वही हम जो पहले किया था हमने वही करेंगे। दो का एक कर दिया, एक कम हो गया, एक सीधा करेंगे, दो सीधा करेंगे, वो दो तीन सीधे थे सीधे हो गए। यहाँ पे दो का एक कर दिया, इसका मतलब एक कम हो गया धाग फंदा। तो हम उस फंदे को बढ़ाने के लिए यहाँ पे धागा घुमा लेंगे और जाली आ जाएगी यहाँ पे, एक उल्टा और दो उल्टा, दो उल्टे आ गए। दो उल्टे आने के बाद हमारा यहाँ पे सीधा बनता है, तीन फंदे हमारे सीधे हैं, तो हम यहाँ पे सिंपल जाली दे देंगे। यहाँ पे हम घुमा के जाली इसलिए दे रहे हैं क्योंकि यहाँ पे सीधा फंदा नहीं है, उल्टा फंदा है, तो इसमें जाली नहीं आ पाएगी, इसलिए घुमा के देना पड़ रहा है। अब दूसरा फंदा हमने बना लिया, यहाँ पे जाली दी हमने, एक बढ़ गया तो एक घटाना भी है हमको, इसको हम सीधा कर लेंगे। अगर सीधा नहीं करेंगे तो ये अच्छा नहीं लगेगा, सफाई नहीं आएगी। तो ये फंदा हमने सीधा कर लिया है और ये सीधा फंदा है, ये उल्टा फंदा है। सीधा और उल्टा दोनों फंदों को लेंगे और इस तरह से दो का एक कर देंगे। तो यही हमारी जो फर्स्ट रो है पैटर्न की वो शुरू हो गई है हमारी। तो इसी तरह से चलती रहेगी, आप देखिएगा। अब हमारे तीन उल्टे बचे, एक, दो और ये तीन। तीन उल्टे बचने के बाद, क्योंकि यहाँ पे हमारा एक उल्टा चला गया है, हमारे चार उल्टे थे, एक उल्टा यहाँ पे हमने दो का एक कर दिया है, तो एक उल्टा चला गया तो तीन बच गए। अब यहाँ पे हम वही पैटर्न शुरू कर देंगे जो बीच में चार थे।
ये चार फंदों का दो पैटर्न आ गया है यहाँ पे। और हम फिर वापस तीन फंदे उल्टे करेंगे और धागा पीछे करेंगे, एक उल्टा एक सीधा, इन दोनों को एक कर लेंगे। दो का एक हो गया, एक सीधा बनाएँगे, दूसरा सीधा बनाएँगे, तब जाली देंगे घुमा करके। ये घुमा करके जाली आ गई और दो उल्टे भी आ गए। अब एक जाली हमारी सीधी आएगी जिसको हम धागा आगे है हमारा, और धागा आगे है लेकिन हमको इस तरह से बनाना है तो ये जाली आ जाएगी ऑटोमेटिक। और ये दो फंदे हम बनाएँगे, जो लास्ट का सीधा फंदा है उसको इस तरह से सीधा कर लेंगे और उल्टे के साथ इसको बना लेंगे। ये देखिए बन गया है। अब हमारे क्या आएँगे, तीन उल्टे, एक दो और ये तीन उल्टे आ गए हैं। तीन उल्टे आने के बाद हमारा वही बीच वाला पैटर्न बनेगा जिसमें हमारा एक ही बनेगा। यहाँ पे एक दो, एक ही बनेगा और इसको मैं उल्टा कर दूँगी, लास्ट का फंदा में सीधा कर दूँगी क्योंकि बैक साइड की जो पैटर्न जो बुनाई है वो उल्टी आएगी यहाँ पे। अब ये चार शुरू के फंदे मैंने उल्टे बना देने हैं। अगर आपको डबल एक्सल चाहिए या उससे भी बड़ा चाहिए तो यहाँ पे यही जो बीच वाला पैटर्न है ये वाला पैटर्न आएगा, वापस एक, एक पैटर्न और आ जाएगा ये वाला, तो बढ़ जाएगा वो अपने आप। अब हमारे यहाँ पे तीन उल्टे रह गए तो बैक साइड में भी हम तीन सीधे कर लेंगे। तीन उल्टे रह गए, ये आपको दिखने लगेगा। देखिए पहली, पहले रो से नहीं दिख रहा था लेकिन अब दिखने लग गए कि ये सीधे ही आएँगे, तो ये सीधे आ चुके हैं। और इसके बाद हमारा एक जाली वाला हमारा फंदा बढ़ गया है। और बीच के जो ये दो फंदे हैं ये इस तरह सीधी साइड में उल्टे हैं, ये देखिए उल्टे हैं और बैक साइड में हमको इसको सीधा बनाना है। तो धागा आगे करेंगे, इस तरह से सीधा बन जाएगा। धागा पीछे करेंगे और उल्टे चार आ जाएँगे क्योंकि एक जाली के साथ बढ़ चुका है। फिर अगर चार उल्टे आ गए तो एक कम हुआ था और ये वाला आ जाएगा तीन। तो इस तरह से आपको पता चल जाएगा। ये देखिए बैक साइड में आपको साफ साफ पता चल रहा होगा, कुछ फंदे सीधे हैं, कुछ फंदे उल्टे हैं। तो ये जो सीधे फंदे हैं ये फ्रंट साइड में उल्टे हैं और ये जो उल्टे फंदे हैं वो फ्रंट साइड में सीधे हैं। सिर्फ हमारा जो बीच का पैटर्न है ये वाला, ये जो मैंने अभी शुरू किया है ये लंबा वाला पैटर्न, वो आपका बैक साइड में उल्टा ही आएगा, बाकी आपके एकदम उल्टा हो जाएगा। जो उल्टे हैं वो सीधे आएंगे, जो सीधे हैं वो उल्टे आएंगे। बैक साइड का मैंने पूरा दिखाया नहीं है आपको क्योंकि बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी ये, तो आप सिर्फ फ्रंट साइड का ही आप देख लीजिए। ये हमारी फिफ्थ रो है, पांचवी सिलाई हमारी बन रही है और जब थोड़ा सा बन जाएगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस तरह से बैक साइड में और फ्रंट साइड में कौन से सीधे करने हैं और कौन से उल्टे करने हैं। तो मैं आपको अच्छे से दिखा दूंगी इस तरह से, जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि कैसा ये बना हुआ है। तो अब फिफ्थ रो में हम क्या करेंगे, सबसे फर्स्ट रो में हमारे पांच फंदे क्या थे, उल्टे थे, फिर हमारे चार फंदे उल्टे थे। अब हमारे यहाँ पे तीन फंदे हम इनको उल्टा कर लेंगे। तीन फंदे हमारे उल्टे हो गए, धागा पीछे करेंगे, एक उल्टा एक सीधा, सेम करना है हमको, एक उल्टा और एक सीधा, दो का एक कर देना है और ये तीन के तीन सीधे आ जाएंगे। तीन के तीन सीधे आने के बाद हम यहाँ पे जो हमने जाली दी थी उसका एक फंदा बन गया हमारा। तो तीन सीधे करने के बाद हम धागा आगे करेंगे और एक जाली दे देंगे। और जो मैंने फंदे में इस तरह से धागा लपेट के जाली दी थी वो सिर्फ एक बार आएगी, फर्स्ट बार जब हमारा यहाँ पे होगा, क्योंकि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ये उल्टे हैं, दो फंदे उल्टे हैं, तो उल्टे साइड में हमारी जाली नहीं आ पाती, इसलिए हमने लपेट के बना दिया। तो यहाँ पे जाली के बाद एक सीधा बना लेंगे, धागा आगे करके इन दो फंदों को हम उल्टा ही बनाएंगे। मैं बार बार आपको बता रही हूँ, जो इस तरह के उल्टे फंदे हैं वो पीछे साइड सीधे आएंगे। और उसके बाद हम धागा पीछे करेंगे, एक सीधा बनाएंगे और तब जाके हम जाली देंगे, एक दो, दो बना लेंगे और इसको भी हम बनाएंगे, लेकिन इसको सीधा करके दो का एक कर देंगे, एक सीधा और एक उल्टा, एक सीधा और एक उल्टा हमारा दो का एक हो जाएगा। ये हमारा पैटर्न देखिए आ रहा है, आपको दिख रहा होगा। तो दो जालियां आ गई, सिर्फ तीन जालियों का ही पैटर्न है। तो दो जालियां आ गई हमारी और धागा आगे करेंगे। अब हमारे रह गए हैं सिर्फ दो दो फंदे उल्टे रह गए। पहले चार थे, फिर तीन थे, अब दो रह गए। ये घटेंगे यहाँ से क्योंकि ये एक सीधे के साथ एक उल्टा ऐड हो जा रहा है तो ये घटेंगे और साथ साथ में यहाँ जाली के साथ बढ़ते जाएँगे। और हमारा बीच का पैटर्न हमारा वैसे ही आएगा। आप चाहें तो इसके बदले में कुछ भी और पैटर्न डाल लीजिए। और इस तरह से बीच का पैटर्न जो हमारा था वो आगे है। अब हमारे दो उल्टे रह जाएँगे यहाँ पे। तीन उल्टे हैं, हम दो ही बनाएँगे। दो बना के धागा पीछे कर लेंगे। क्यों? क्योंकि एक उल्टा और एक सीधा, दो का एक कर लेंगे। दो का एक कर लिया और एक सीधा, दूसरा सीधा, धागा आगे करेंगे और जाली देंगे इस तरह से। फिर धागा आगे करेंगे और ये दो उल्टे बना लेंगे। दो उल्टे बनाने के बाद धागा पीछे करेंगे, एक सीधा बना लेंगे, फिर धागा आगे करके जाली दे देंगे, एक, दो बनाएँगे, तीसरे को हम सीधा कर लेंगे और दो का एक कर देंगे। तो बार बार वही हमको रिपीट करना है। हमारे तीन पैटर्न आए फ्रंट में, ये देखिए एक, दो और ये तीन। तीन पैटर्न आए हैं तो आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से मैं बना रही हूँ इसको। और धागा आगे करेंगे, सिर्फ़ दो उल्टे रह गए हैं और फिर हमारा बीच वाला पैटर्न आ जाएगा इस तरह का, एक, दो और धागा सरका लेंगे, फिर एक और दो, फिर धागा सरका लेंगे। बीच वाला पैटर्न आप चेंज भी कर सकते हैं। फिर धागा आगे करेंगे, सिर्फ़ दो उल्टे बनाएँगे, तीसरे उल्टे को हम इसके साथ ऐड करेंगे, इसलिए नहीं बनाएँगे। दो का एक करेंगे, एक सीधा, दूसरा सीधा, धागा आगे, जाली, फिर धागा आगे और ये दो उल्टे बनाएँगे, एक और दो। फिर धागा पीछे करेंगे। तुरंत हम जाली नहीं देंगे क्योंकि हमको नया पैटर्न के लिए नए फंदे चाहिए, क्योंकि ये बंद हो जाएँगे तो यहाँ से नए फंदे उभर के आ जाएँगे जो जाली के द्वारा बनेंगे। तो दो सीधे आगे, लास्ट का सीधा बचा है उसको इस तरह से सीधा करके एक उल्टे के साथ दो का एक कर देंगे। तो अब आपके समझ में आ रहा होगा मैं किस तरह से आपको समझाना चाह रही हूँ। तो लास्ट में एक ही हमारा ये वाला पैटर्न आएगा और लास्ट का मैं बना देती हूँ एक उल्टा और धागा पीछे करके एक सीधा। एक सीधा बनाने में इस तरह से सफाई आती है, इसीलिए मैं बनाती हूँ। और बैक साइड का बैक साइड में देखिए, जितने उल्टे यहाँ कम होते जा रहे हैं, उतने ही सीधे यहाँ कम होते जाएँगे। और जितने सीधे यहाँ जाली समेत बढ़ते जा रहे हैं, उतने उल्टे यहाँ बढ़ते जाएँगे। तो मेन मेरा कहने का मतलब ये है, पहले हम फ्रंट वाला रो बनाते हैं, उसी से हमको पता चल जाता है कि कौन सा हमने उल्टा बनाया है, जो हमारा बैक साइड में सीधा आएगा। तो मैं आपको सेवन्थ रो बना के दिखाती हूँ अभी। बैक साइड की रो कंप्लीट करने के बाद मैं आ गई हूँ फिर से फ्रंट साइड में, जो हमारी सेवन्थ रो कंप्लीट होने वाली है अब, और हमारा पैटर्न भी यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे दो जालियाँ आ गई हैं, एक और दो। इसके बाद एक जाली और आएगी तो वो भी इसी तरह से आएगी सेम टू सेम। और अब आपके समझ में आ रहा होगा थोड़ा थोड़ा कि किस तरह से ये जो तीन सीधे हैं वो साइड को किस तरह से आ रहे हैं। साइड को इसलिए आ रहे हैं कि ये एक एक फंदा कम कर दे रहे हैं और यहाँ जाली से बढ़ जा रहे तो ये देखिए और ये देखिए बैक साइड में, ठीक है। और मैंने जो फ़र्स्ट रो बनाई थी उसमें चार मैंने उल्टे इसलिए किए थे कि यहाँ से डिजाइन कट जाए, क्योंकि नहीं अगर मैं करती सीधे तो यही पैटर्न जो है ऊपर को आता, इसीलिए मैंने ये काट दिया। आप शुरू से ही इसको फ़र्स्ट रो से ही इसको शुरू कर दीजिए। अब शुरू में मैंने बताया था आपको पाँच थे, फिर चार थे, अब तीन है जो कि हम दो ही बनाएँगे उल्टे, दो ही उल्टे बनाएँगे और धागा पीछे करेंगे, एक सीधा और एक उल्टा, एक कर देंगे और दूसरा और तीसरा। तीन के तीन बनाने के बाद हम जाली देंगे ऐसे। ये जाली दे दी, तीन जाली हमारी कंप्लीट हो गई है। तो ये रो इसी तरह से बनती जाएगी। दो उल्टे करेंगे, फिर दो सीधे करेंगे, दो सीधे करने के बाद ही जाली आएगी, जाली के साथ एक बनाएँगे, फिर दूसरा भी बनाएँगे सीधा, तीसरे को हम उल्टे के साथ लेकर के दो का एक कर देंगे। ये देखिए अब हमारा लास्ट में एक ही रह गया है उल्टा, और फिर हम ये बीच का पैटर्न बना लेंगे इस तरह से।
ये बीच का पैटर्न बन गया हमारा। एक ही उल्टा बनाएँगे क्योंकि एक उल्टा हमारा यहाँ पे फिर से दो का एक होने वाला है। दो का एक कर दिया, फिर एक सीधा बनाया, फिर दूसरा सीधा बनाया, उसके बाद धागा आगे और एक जाली दे देंगे, एक सीधा और बना लेंगे और ये दो उल्टे बने हैं तो धागा आगे करके दो उल्टे बना लेंगे। फिर सीधे हैं तो धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, दूसरा सीधा, दूसरे के बीच में जाली देंगे। जाली के साथ एक बना लिया, दूसरा भी बना लिया, तीसरे को हम दो का एक कर लेंगे उल्टे के साथ। दो का एक कर लिया, अब हमारा यहाँ पे सिर्फ़ एक बच गया। और बीच का पैटर्न फिर से बना लेंगे, एक, दो। एक, दो। बीच का पैटर्न बन गया हमारा। फिर हमारा लास्ट एक उल्टा रह जाएगा, धागा पीछे करेंगे, एक उल्टा और एक सीधा, दोनों को एक कर देंगे इस तरह से। और एक सीधा बनाएँगे, दूसरा सीधा बनाएँगे। ये देखिए, तीन सीधे बन गए, तब जाके हम एक जाली देंगे। जाली के साथ एक बन गया, उसके बगल में भी सीधा आया है और उसके बाद ये दो उल्टे हैं तो इनको उल्टे बना लेंगे। धागा पीछे करेंगे, एक, दो बना लेंगे और फिर धागा आगे करके जाली दे देंगे एक, क्योंकि हमको यहाँ पे दो का एक करना है। लास्ट फंदे को दो का एक सीधा एक उल्टा लेके दो का एक कर ले। और लास्ट में बचा एक, और जो हमारा पैटर्न है वो, और एक उल्टा और धागा पीछे करके एक सीधा बना लिया। ये हमारी सातवीं रो कंप्लीट हो चुकी है। अब बैक साइड में हम वही करेंगे जो हमको फ्रंट वाला करने के लिए जो उल्टा है उसको सीधा, जो सीधे बन रहे हैं उनको उल्टा। तो ये जाली वाली फंदे भी उल्टे ही बनेंगे। तो इस तरह से बन गया है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि फ्रंट साइड में इसको फिर से कैसे बनाना है। तो चलिए, ये एक पैटर्न हमारा एट रो में कंप्लीट हो रहा है। आठ लाइनें इसकी बनाएँगे तब हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो जाएगा। तो एक पैटर्न हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। देखिए तीन जालियाँ आ चुकी हैं और अब मैं आपको इसके ऊपर नया पैटर्न बताती हूँ और जो मैं नया पैटर्न बना बता रही हूँ इसके ऊपर वही सेम हमारा नीचे से ही शुरू हो जाता है। तो यहाँ पे आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए होंगे कि चार उल्टे फिर चार उल्टे फिर चार उल्टे। एक्चुअली आपको अब समझ में आ गया होगा बीच के चार उल्टे मैंने क्यों बनाए थे, वो इस पैटर्न के लिए बनाए थे। मैं बार बार आपको बता रही हूँ।
और ये बटन पट्टी के मैंने बना लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे दो जो उल्टे रहे हैं उनको उल्टे ही बनाएँगे और जो ये तीन सीधे वाले हैं इनको हम उल्टा बना लेंगे। ये सेम पहले की तरह आ गया है, पाँच उल्टे। मैंने शुरू में आपको बताया था पाँच उल्टे, अभी भी सेम आ गया है। उसके बाद तीन सीधे बताए थे, तो इस वाले रो में हमको कुछ भी नहीं करना, जो फ़र्स्ट वाला रो था वही हमको रिपीट करना है। पाँच उल्टे, तीन सीधे, फिर दो उल्टे, फिर तीन सीधे करेंगे। तीन सीधे के बाद हमारा यहाँ पे चार उल्टे थे, तो देखिए यहाँ पे भी चार उल्टे ही आए हैं। ये देखिए चार उल्टे ही आए हैं यहाँ पे भी। अब मैंने जो शुरू में आपको बताया था कि चार उल्टे के बाद मैं चार उल्टे कर रही हूँ, वो चार उल्टे मैं इनके लिए कर रही थी, जो कि ये पैटर्न हम जब बनाते हैं तो बैक साइड में ये उल्टा ही आता है, तो आप थोड़ा सा इसका ध्यान दे दीजिए। और ये पैटर्न हमारा अब उल्टा नहीं आएगा, पैटर्न ही बनता रहेगा इस तरह से। वो फर्स्ट में मैंने, क्योंकि ये जो बॉर्डर है वो और ये पैटर्न सेम है, तो इसका यहाँ से मुझे काटना था तो मैंने एक उल्टा बना दिया, इसलिए कट गया, नहीं तो ये नीचे से ही सेम आ जाता। तो बस यही है, एक मैंने आपको अच्छे से बता दिया इस बार कि किस तरह से ये पैटर्न आएगा। ये देखिए शुरू में मैंने पांच उल्टे किए हैं, अगर आप चाहें तो आप इसको चार उल्टे कर सकते हैं, क्योंकि ये बटन पट्टी के ही बगल में है इसलिए मैंने दो उल्टे इसमें छोड़ दिए। तो आप इसमें चार भी कर सकते हैं, नहीं तो आपको पांच करने तो पांच भी उल्टे कर लीजिए, क्योंकि हर जगह पे चार आ रहे हैं, यहाँ पे भी चार आ रहे हैं, यहाँ पे भी चार आ रहे हैं और हर जगह पे चार आ रहे हैं। तो आप अगर कंफ्यूज हो रहे हैं तो यहाँ पे भी चार कर लीजिए आप शुरू में ही, तो आपके चार ही आ जाएंगे। और दो उल्टे, तीन सीधे, फिर ये जो सीधे थे तीन, ये उल्टे आ जाएंगे, एक दो तीन, और एक जो हमारा उल्टा बच गया था वो चौथा, चार उल्टे हो गए। पैटर्न बनेगा एक दो एक दो, ये पैटर्न हमारा चलता जाएगा। और उसके बाद एक उल्टा तो हमारा है ही, और ये जो तीन सीधे हैं इनको भी हम उल्टा कर लेंगे, एक दो तीन, फिर ये चार सीधे, एक दो, सॉरी तीन सीधे, उसके बाद बीच के दो उल्टे ही बनेंगे जो बैक साइड में आपके सीधे आएंगे।
लास्ट के चार उल्टे और यहाँ पे आ जाएगा एक पैटर्न और ये उल्टा और एक लास्ट वाला सीधा। मैंने आपको बताया मैं सीधा इसलिए करती हूँ कि इस तरह से एकदम क्लियर आए। तो ये बन गया हमारा पहला पैटर्न और पैटर्न के ऊपर पैटर्न पैटर्न के ऊपर पैटर्न आपको इसी तरह से ऐड करते रहने हैं और बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा, चार उल्टे, फिर चार का पैटर्न, चार उल्टे। ये है, शुरू में मैंने उल्टे कर दिए थे तो आप अगर वीडियो पूरा देखेंगे तो आपके समझ में आ जाएगा कि मैंने किस तरह से बनाया है। तो ये देखिए, पैटर्न बना है, यहाँ पे बंद हो गया है, नया पैटर्न शुरू हो गया है। नया पैटर्न शुरू होगा, फिर ये तीन तीन जाली के बाद यहाँ पे ये वाला पैटर्न बंद हो जाएगा, फिर नया शुरू हो जाएगा। इसी तरह से नया शुरू करते रहेंगे और कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है, सिर्फ़ आठ रो का जो ये पैटर्न है बहुत ही इजी है। आप, मैं आपको फिर एक बार और बोल रही हूँ, आप थो सोलह फन, सोलह फंदों में ये पैटर्न आ जाता है। आप कम से कम अठारह या बीस फंदे ले लीजिए और उसके बाद ये पैटर्न बार बार बनाइए तो आपके समझ में आ जाएगा ये पैटर्न किस तरह से है। और इसका मैं दूसरा पार्ट बनाऊँगी जेब के लिए कि जेब किस तरह से मैं निकालती हूँ। और तिरछी जेब भी बनती है इस तरह से, तिरछी वाली, वो मुझे अच्छी नहीं लगती क्योंकि अक्सर क्या होता है उसमें से सामान गिर जाता है, तो अक्सर मैं ये ऐसी ही जेबें बनाती हूँ। तो ये जेब मैं आपको पार्ट नंबर टू में बताऊँगी कि किस तरह से बनी हुई है। तो आपको अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और मिलती हूँ मैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।